संविधान दिवस को लेकर रविवार छब्बीस NOVEMBER को भागलपुर जिला विधिक सेवा प्राधिकार की ओर से डालसा परिसर स्थित ए डी आर भवन में विधिक जागरूकता कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इस दौरान जिला एवं सत्र न्यायाधीश सह डालसा अध्यक्ष राजेश नारायण सेवक पांडे की मौजूदगी में कार्यक्रम आयोजित किया गया, जिसमें जिला जज ने सभी न्यायिक पदाधिकारियों एवं अधिवक्ताओं को संविधान दिवस की शुभकामनाएं देते हुए संविधान के अनुसार कार्य करने की बात कही। वहीं इससे पूर्व कार्यक्रम की शुरुआत जिला जज राजेश नारायण सेवक पांडे, ए डी जे प्रथम अरविंद कुमार शर्मा, ए डी जे द्वितीय मनोज कुमार द्विवेदी, ए डी एम महफूज आलम और जिला विधिक सेवा प्राधिकार के सचिव उमेश प्रसाद ने संयुक्त रूप से दीप प्रज्वलित कर किया। इधर विधिक जागरूकता कार्यक्रम के दौरान जज समेत सभी न्यायिक पदाधिकारी, अधिवक्ता, लीगल एंड डिफेंस काउंसिलिंग के सदस्यों ने संविधान निर्माता बाबा साहब अंबेडकर के चित्र पर पुष्पांजलि अर्पित किया, जिसके बाद जिला जज समेत सभी न्यायिक पदाधिकारियों और अधिवक्ताओं ने संविधान की प्रस्तावना का पठन किया। वहीं जिला एवं सत्र न्यायाधीश राजेश नारायण सेवक पांडे ने कहा कि भारतीय संविधान के कारण ही हम सभी मानवीय मूल्यों के तहत कार्य करते आ रहे हैं, जिससे देश लगातार प्रगति के पथ पर आगे बढ़ता जा रहा है। जिला जज ने कहा कि हमें संविधान में दी गई व्यवस्था का लाभ आम लोगों तक पहुंचाना है, जिससे आम जनता को उचित न्याय के साथ उनका अधिकार मिल सके। साथ ही कहा कि प्राधिकार की ओर से भी जनता के प्रति जवाबदेही है, जिसको लेकर विधिक जागरूकता समेत कई तरह के कार्यक्रम चलाए जाते हैं। साथ ही ए डी जे प्रथम अरविंद कुमार शर्मा ने कहा कि संविधान में सभी के अधिकारों एवं कर्तव्यों की व्यवस्था कर दी गई है। इस दौरान सभी न्यायिक पदाधिकारियों का स्वागत जिला विधिक सेवा प्राधिकार के सचिव उमेश प्रसाद ने किया, जबकि कार्यक्रम का मंच संचालन रमन कर्ण ने किया। मौके पर जिला विधिक सेवा प्राधिकार की लिपिक तुलिका कुमारी, प्रदीप कुमार के अलावा कई पैनल अधिवक्ता, पाराविधिक स्वयंसेवक भी मौजूद रहे। गुरु पूर्णिमा और गुरु नानक देव जी महाराज के पाँच सौ चौवनवें प्रकाश पर्व को लेकर रविवार को भागलपुर गुरुद्वारा गुरु सिंह सभा से नगर कीर्तन शोभा यात्रा निकाली गई। नगर कीर्तन शोभा यात्रा की शुरुआत पंच प्यारे और सिख धर्म के श्रद्धालुओं के द्वारा गुरु के समक्ष अरदास कर किया गया, जहां गुरु सिंह सभा की गद्दी पर गुरु ग्रंथ साहिब का अखंड पाठ जारी रहा। वहीं पूरे भक्ति भाव और आस्था के माहौल में गुरुद्वारा से नगर कीर्तन यात्रा शुरू की गई, जिसमें गुरु नानक देव की गद्दी के साथ ढोल नगाड़े और बाजे गाजे के साथ पंच प्यारे, रागी जत्था, घोड़े, बैंड बाजा, पंच प्यारे के लिए सड़क को साफ करती महिलाएं और युवतियां शबद कीर्तन वाहन के अलावा सिख धर्म समेत अन्य धर्म के लोगों ने भी हिस्सा लिया। नगर कीर्तन यात्रा के दौरान राजी जत्था ने करतब दिखाया, जबकि गुरबाणी की धुन के साथ भक्तिपूर्ण माहौल में श्रद्धालु झूमते नजर आए। इस दौरान भागलपुर गुरुद्वारा रोड से शुरू हुई यात्रा घंटाघर चौक, खलीफाबाग चौक, कोतवाली चौक, एम पी द्विवेदी रोड और स्टेशन गोलंबर होते हुए पुनः गुरुद्वारा आकर संपन्न हो गई। वहीं जगह जगह शहरवासियों के द्वारा पंच प्यारे और नगर कीर्तन में शामिल श्रद्धालुओं का स्वागत किया गया, जबकि सभी ने एक दूसरों को गुरु नानक जयंती और प्रकाश पर्व की बधाइयां दी। बता दें कि सोमवार को गुरु का अटूट लंगर चलेगा, जिसमें गुरुद्वारा आने वाले सभी श्रद्धालुओं और आगंतुकों के लिए व्यवस्था प्रबंधन द्वारा की गई है। मौके पर सरदार त्रिलोचन सिंह, ताजिंदर सिंह, बलबीर सिंह, हरविंदर सिंह भंडारी और हर्षप्रीत सिंह के अलावा भागलपुर समेत कई जगहों से पहुंचे पुरुष, महिला, युवक, युवती और बच्चों ने गुरु को नमन किया। भागलपुर नगर विकास समिति की ओर से आयोजित होने वाला भागलपुर महोत्सव कुछ समस्याओं के कारण एक बार फिर से स्थगित कर दिया गया है। इसको लेकर रविवार को भागलपुर पटल बाबू रोड स्थित एक कॉम्प्लेक्स में नागरिक विकास समिति की बैठक आयोजित हुई, जिसमें कई बिंदुओं पर गहन विचार विमर्श के बाद सर्वसम्मति से समिति के द्वारा भागलपुर महोत्सव कार्यक्रम तत्काल स्थगित करने का निर्णय लिया गया। वहीं इसको लेकर समिति के अध्यक्ष जियाउर रहमान और प्रवक्ता रमन शाह ने बताया कि वर्ष दो हज़ार चार से शुरू हुए भागलपुर महोत्सव प्रोग्राम के लिए समिति के द्वारा अक्टूबर माह में ही जिला प्रशासन एवं नगर निगम प्रशासन को पत्र लिखकर टाउन हॉल आवंटित करने की मांग की गई थी, लेकिन कुछ तकनीकी कारणों से संस्था को टाउन हॉल आवंटित नहीं किया गया, जिस कारण इस वर्ष महोत्सव का आयोजन स्थगित कर दिया गया है। अध्यक्ष जियाउर रहमान ने कहा कि टाउन हॉल का निर्माण करने वाली एजेंसी के द्वारा अब तक जिला प्रशासन को टाउन हॉल विधिवत रूप से हैंडओवर नहीं किया गया है, जबकि वहां पर फिलहाल बिजली का कनेक्शन भी नहीं है। साथ ही कहा कि औपचारिक रूप से कुछ सरकारी कार्यक्रम टाउन हॉल में जरूर किए गए हैं, लेकिन भागलपुर महोत्सव जैसे बड़े आयोजन के लिए बिना बिजली कनेक्शन के जनरेटर के बल पर करना संभव नहीं है, जबकि फिलहाल निजी कार्यक्रम के लिए कई तकनीकी बाधा भी जिला प्रशासन के समक्ष है। इधर नागरिक विकास समिति के सचिव सत्यनारायण प्रसाद ने कहा कि पिछले कई वर्षों से जिला प्रशासन द्वारा भागलपुर महोत्सव के लिए टाउन हॉल निःशुल्क आवंटित किया जाता रहा है और अब नए टाउन हॉल का निर्माण स्मार्ट सिटी लिमिटेड के द्वारा कराया गया है, जिसमें प्रत्येक दिन के प्रोग्राम के लिए संस्था को डीजल समेत कई तरह के कार्यों पर करीब डेढ़ लाख रुपए खर्च होती है, जबकि भागलपुर महोत्सव पाँच दिवसीय प्रोग्राम है। साथ ही उन्होंने कहा कि कोरोना संक्रमण के कारण वर्ष दो हज़ार बीस के बाद से अब तक अलग अलग कारणों से भागलपुर महोत्सव स्थगित होता रहा है। वहीं सलाहकार रमन कर ने कहा कि टाउन हॉल काफ़ी सुंदर बनाया गया है, लेकिन प्रशासन एवं स्मार्ट सिटी कंपनी लिमिटेड प्रबंधन से उन सभी का अनुरोध है कि कला संगीत के लिए हो रहे गैर सरकारी एवं गैर व्यावसायिक आयोजन के लिए रियायत दर का प्रावधान किया जाए, जिससे आने वाले दिनों में आयोजन को लेकर बाधा उत्पन्न न हो। मौके पर संगठन सचिव आनंद श्रीवास्तव, नरेश शाह, प्रोफेसर रोज राकेश रंजन केसरी समेत काफी संख्या में संस्था से जुड़े पुरुष और महिला सदस्यों ने भी अपनी अपनी बातें रखी। भागलपुर के मानिक सरकार चौक दीपरवा टॉकीज के समीप कान, नाक, गला एवं स्त्री प्रसूति से संबंधित ओम E N T and maternity अस्पताल का शुभारंभ किया गया। ओम ई एन टी का उद्घाटन अस्पताल के निर्देशक डॉक्टर धर्मेंद्र कुमार एवं डॉक्टर सरिता कुमारी ने किया। इस दौरान अपने संबोधन में E N T specialist doctor Dharmendra Kumar ने बताया कि अस्पताल कई विशेष सुविधाओं के साथ नई स्थान पर खोला गया है, जो आधुनिक तकनीक और सुविधाओं से लैस है। डॉक्टर धर्मेंद्र ने कहा कि ओम ई एन टी में आधुनिक मशीनों के द्वारा मरीजों के कान, नाक, गला समेत कई रोगों की जांच की जाएंगी, जिससे लोगों को इलाज में बड़ी राहत मिल सकेंगी। साथ ही उन्होंने बताया कि अस्पताल में modular operation theatre, modular lab room के साथ पूरी तरह से वातानुकूलित कमरे और रिसेप्शन हॉल की व्यवस्थाएं हैं। इस दौरान भागलपुर जिले के औषधि निरीक्षक Nilesh Kumar Manas, Ritesh Singh, doctor Archana Jha, doctor B K Mishra, doctor Vishnu Kumar, doctor Shambhu Sharan समेत अन्य चिकित्सकों ने अस्पताल प्रबंधन को अपनी ओर से शुभकामनाएं दी। मौके पर प्रदीप कुमार, प्रीतम, विवेक कुमार समेत शहर के कई गणमान्य लोग मौजूद थे। भागलपुर सुल्तानगंज में भारत निर्वाचन आयोग के द्वारा आगामी लोकसभा चुनाव की तैयारी को लेकर बूथ स्तर पर मतदाता सूची सुधार के लिए पच्चीस एवं छब्बीस NOVEMBER को विशेष सूची सुधार कार्यक्रम आयोजित किया गया, जिसमें सभी बूथों पर बी एल ओ को मतदाता सूची में नाम जोड़ने का निर्देश दिया गया है। वहीं इस दौरान सुल्तानगंज आदर्श मध्य विद्यालय, दरबारी सिंह मध्य विद्यालय और पार्वती देवी उच्च विद्यालय में एक भी बी एल ओ के नहीं पहुंचने की बात सामने आई है, जबकि कृष्णानंद हाई स्कूल में तीन बूथ होने के बावजूद मात्र एक ही बी एल ओ हैं। इधर इस तरह की लापरवाही को लेकर मतदाता सूची सुधार को लेकर कई प्रश्न खड़े हो रहे हैं। वहीं स्थानीय लोगों का कहना है कि मतदाता सूची में सुधार नहीं होने पर आगामी लोकसभा चुनाव के समय कई मतदाता मतदान के अपने मौलिक अधिकार से वंचित रह जाएंगे। इसको लेकर सांसद प्रतिनिधि पवन केशान ने भी सभी विद्यालय का निरीक्षण कर स्थिति का जायजा लिया। पवन केशान ने कहा कि बूथ पर बी एल ओ के नहीं पहुंचने से मतदाताओं के नाम का सुधार करना मुश्किल है।
जो भी समस्याएं थी, जिस भी विभाग की जो भी समस्याएं थी, उनको आगे अग्रतर कार्रवाई के लिए भेज दिया गया है ताकि प्रॉब्लम की जो है वो सॉल्यूशन मिल जाए।
नहीं आज आए हैं, आया ही नहीं तो काज कैसे।
तो क्या विद्यालय बंद था क्या आज?
नहीं, विद्यालय खुला हुआ है तो विद्यालय तीन बजे, पौने तीन बजे।
क्या अब ये बंद हुआ है?